नमस्ते प्यारे बच्चों, आश, हम आशा आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि आपको every week directorate of education के द्वारा एक एक वर्कशीट पर डे एक सब्जेक्ट की प्रोवाइड की जाती है। तो ये वर्कशीट है आपकी वर्कशीट नंबर 96 बी और ये आपकी EVS की वर्कशीट है Class3, ठीक है। और डेट है इसकी 25 अक्टूबर 2021। आपको वर्कशीट शुरू करने से पहले क्लास लिखनी है, क्लास के साथ आपका section A B C D जो भी हो आपका, और फिर आपको अपना नाम और अपनी टीचर का नाम लिखना है, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं इस वर्कशीट को। इस वर्कशीट में क्या दिया गया है? प्यारे बच्चों, आप सभी ने मौसम को बदलते हुए तो देखा ही होगा, जैसे कि गर्मी, सर्दी, बरसात इत्यादि। अलग-अलग मौसम में अलग-अलग मौसम में हम सभी के रहन-सहन में भी बदलाव आता है। गर्मी के मौसम के बाद हमें सबसे ज़्यादा इंतज़ार सर्दी के मौसम का होता है, जिसमें हमें गर्मी से राहत मिलती है। सर्दी के मौसम में कोहरा होता है, ठंडी हवाएं चलती हैं, कई जगहों पर बर्फ़ भी पड़ती है। इस मौसम में पेड़ों पर पत्ते नहीं होते, साथ ही साथ दिन छोटे और रातें लंबी होती हैं। आप सभी को भी सर्दी के मौसम की बहुत सी बातें अच्छी लगती होंगी। आइए आज हम सर्दी के मौसम के बारे में जानेंगे। आप सभी ने, आप इतने बड़े हैं कि आपने हर मौसम देख लिया है ना, सर्दी भी, गर्मी, बरसात, ये सारे मौसम आपने देखे। तो सर्दियों में कुछ अलग चीज़ें होती हैं, जैसे हम ऊनी कपड़े पहनते हैं, गरम गरम चीज़ें खाते हैं, जैसे हलवा खाना हमें गाजर का बहुत अच्छा लगता है, और हम मूंगफली खाते हैं, रेवड़ी खाते हैं। उसी तरीके से सर गर्मी के मौसम में हमें ठंडी चीज़ें खाना बहुत अच्छा लगता है। हम आइसक्रीम खाते हैं, कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, और उसके अलावा हम ऐसे हल्के हल्के से सूती कपड़े पहनते हैं ना। बरसात में तो हम नॉर्मल खाना खाते हैं, पर जब बारिश होती है तो हमें छाता लेना होता है, हम रेन कोट पहनते हैं, ये सारी चीज़ें। तो सर्दी और गर्मी के मौसम में हमारे वातावरण में भी बहुत परिवर्तन आ जाता है। जैसे सर्दियों में पेड़ों पर पत्ते नहीं होते और गर्मियों में अच्छे खिले हुए पत्ते होते हैं, आम आते हैं, सर्दियों में आम नहीं मिलते हैं। तो ऐसे ही कुछ कुछ सारे मौसम में से कुछ कोई मौसम होगा जो आपको बहुत अच्छा लगता होगा। आपको जो मौसम अच्छा लगता है आप उसके बारे में हमसे बातें कर सकते हैं, हमें बता सकते हैं, और आपको जो भी मौसम पसंद है वो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, ठीक है। तो अब हम इसका प्रश्न नंबर एक करते हैं। बच्चों नीचे बच्चों नीचे आपको सर्दियों में इस्तेमाल होने वाले वस्त्रों के चित्र दिए गए हैं। संकेत बॉक्स की सहायता से इन चित्रों को पहचान कर इनके नाम अपनी कॉपी में लिखिए, ठीक है। इनके नाम हमें अपनी कॉपी में लिखने हैं। तो मैं वन वन करके आपको लिख कर दिखा देती हूँ कौन सा क्या है। नंबर वन पर दिया गया ये क्या है हमारे, ये हमारे दस्ताने। क्या है? दस्ताने। तो हम इसको लिख देंगे दस्ताने। दूसरे नंबर पर जैकेट, जैकेट। तीसरे नंबर पर क्या है ये? स्कार्फ है। क्या है? ऊनी स्कार्फ।
ऊनी स्कार्फ। ये क्या है? नंबर फोर पर है स्वेटर। नंबर फाइव पर है ऊनी टोपी। नंबर सिक्स पर क्या है? ये हमारे हैं बूट। नंबर सेवन पर है मोजे, या हम इन्हें क्या कहेंगे? इन्हें मोजे ही कहेंगे, ऊनी मोजे या कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, मोजे। और ये नंबर एट पर जो है वो है कान का मफलर। ये आप लोगों ने लगाए हुए बहुत सारे लोगों को देखा भी होगा, कान का मफलर, मफलर, ठीक है, कान का मफलर। तो नंबर वन पर है दस्ताने, नंबर टू पर जैकेट, नंबर थ्री पर ऊनी scarf, number four sweater, number five ऊनी टोपी, number six boot, number seven मोजे और नंबर एट कान का मफलर, है ना। ये सारी चीज़ें हम कौन से सीज़न में पहनते हैं? बिल्कुल से हम Winter सीज़न में यानी कि सर्दियों में पहनते हैं। तो आइए अगला प्रश्न करें। चलिए शुरू करते हैं अगला प्रश्न। बच्चों, सर्दी के मौसम में हमारे रहन सहन में भी बहुत से बदलाव आते हैं। सर्दी में कुछ चीज़ें करना हमें पसंद होता है और कुछ नहीं। अब आप भी अपनी पसंद और नापसंद नीचे दी गई तालिका में भरिए। आपको सर्दियों में क्या करना अच्छा लगता है वो यहाँ पर, और क्या नहीं करना अच्छा लगता है वो यहाँ पर। तो सबसे पहले हमें क्या करना अच्छा लगता है? हमें मूंगफली खाना अच्छा लगता है, मूंगफली खाना, है ना। फिर गर्म पानी से नहाना, पानी से नहाना और धूप में बैठना, धूप में बैठना। और हमें क्या अच्छा नहीं लगता? सुबह जल्दी उठना अच्छा नहीं लगता, है ना। सुबह जल्दी उठना अच्छा नहीं लगता, ठंडे पानी से नहाना नहीं अच्छा लगता, और क्या नहीं अच्छा लगता? और और कोहरा नहीं अच्छा लगता है ना, इतना कोहरा हो जाता है, कोहरा अच्छा नहीं लगता है ना। तो हमें क्या अच्छा लगता है? हमें मूंगफली खाना अच्छा लगता है, गर्म पानी से नहाना अच्छा लगता है और धूप में बैठना अच्छा लगता है। और क्या अच्छा नहीं लगता? सुबह जल्दी उठना अच्छा नहीं लगता, ठंडे पानी से नहाना अच्छा नहीं लगता और कोहरा भी अच्छा नहीं लगता। बहुत कोहरा हो जाता है ना तो हमें कुछ भी दिखाई नहीं देता।
तो आप देखते हैं एक्टिविटी क्या है। घर में उपलब्ध कागज़ों की सहायता से सर्दी के मौसम से संबंधित कोई भी वस्त्र बनाइए। हमने टोपी बनाई है, जैसी ये टोपी बनी हुई है ना, ऐसी आपको कोई भी पेपर का यूज़ करके कोई भी एक वस्त्र बनाना है, कोई भी एक ड्रेस बनानी है और उसे अपने टीचर को दिखाना है, ठीक है? तो उम्मीद है इस वर्कशीट के सोल्यूशन आपके लिए यूज़फुल रहे होंगे। अगर यूज़फुल रहे हैं तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को बताइए कि आज आपने नया क्या सीखा है और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।